हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का। आज हम बनाएंगे कराची लच्छा परांठा। इसे बन परांठा भी कह सकते हैं क्योंकि ये बन की तरह बनाएंगे हम। इसके लिए हमने 300 ग्राम ये मैदा लिया है, यानी 2 कप मैदा ले लिया है और इसमें 1 टेबलस्पून हमने Salt डाल दिया है और आधा टीस्पून हमने इसमें बेकिंग सोडा डाल दिया है। इन्हें मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से और अब हम 1 कप पानी डाल देंगे इसमें और 3 चम्मच हम इसमें देसी घी डाल देंगे और इसे हम मिक्स कर लेते हैं। आप किसी चम्मच से या किसी कड़छी से पहले मिक्स कर लें इस तरह। ये देखिए अच्छी तरह से, ताकि ये सारा पानी इसमें घुल जाए अच्छी तरह से, या मैदा इसमें। और अब ये देखिए मिक्स हो गया। अब हम इसे हाथ से अच्छी तरह से बाइंड करेंगे। इसे बिल्कुल ऐसे ही गूंथना है जैसे हम रोटी के लिए आटे को गूंथते हैं। ये देखिए ये थोड़ा मैदा है तो ये इस तरह ज़्यादा गूंथना पड़ता है इसे इस तरह। ये देखिए बस इसे हमने गूंथ लिया। अब इसके ऊपर थोड़ा सा देसी घी अप्लाई कर देंगे और फिर से इसे इस तरह गूंथ लेते हैं अच्छी तरह से, क्योंकि जब हम ये बन बनाते हैं तो इस मैदे को हमें अच्छी तरह से गूंथना पड़ता है हाथ से इस तरह। और अब हम इसे ढक कर रख देंगे आधे घंटे के लिए। आधे घंटे में अच्छा खासा सेट हो जाएगा। ये देखिए ये आधा घंटा हो गया है इसे, ये देखिए। और एक बारी फिर से इसे गूंथ लेते हैं अच्छी तरह से, सॉफ्ट कर लेते हैं। इसका जो डो है इसे जितना अच्छी तरह गूंथेंगे हमारे बन उतने ही अच्छे बनेंगे और एकदम लच्छे जो हैं वो सॉफ्ट बनेंगे। ये देखिए इस तरह। ये देखिए इसे चेक करने का तरीका ये है, इस तरह इसे गोल करते हैं और देखिए आप इसे फिंगर से चेक कर सकते हैं इस तरह। ये देखिए हमने इसे प्रेस किया और ये एकदम फिर से ऊपर आ गया, तो हमारा ये डो बिल्कुल तैयार है। अभी हम इसे गोल कर लेते हैं इस तरह और इसे टुकड़ों में काट लेते हैं। जितने जितने हमने बन बनाने हैं उतने हिसाब से हम इसके पीसेस कर लेते हैं इस तरह से। ये देखिए ये सारे पीसेस तैयार हैं। हम ये थोड़ा बड़ा वाला ले लेते हैं पीस। इस तरह इसे फिर से गोल करेंगे जैसे रोटी के लिए पेड़ा बनाते हैं इस तरह। बस ये देखिए इसी तरह हमने ये सारे पेड़े बना लेने हैं। पेड़े बना के हम रख लेते हैं इस तरह। ये देखिए ये सारे पेड़े बन गए हैं। अब हम इन्हें फिर से ढक के रख देते हैं और एक पेड़ा लेते हैं इस तरह से, इसे थोड़ा हाथ से फैला लें और इसके ऊपर थोड़ा सा हम ये मैदा डाल देते हैं। सूखा मैदा, जैसे हम रोटी में आटे डालते हैं ऐसे मैदा डाल देते हैं और इसे हाथ से फैला के अब बेलने से इसे हम रोटी की तरह बेल लेंगे। जितना बड़ा हो सकता है आप इसे बेल लें इस तरह से। ये थोड़ा मैदा होता है तो जल्दी से बिलता नहीं है आटे की तरह, तो इस तरह आप इसे थोड़ा जोर लगाएं और इस तरह बेलते रहें। ये देखिए, और पत, जितना पतला हो सकता है आप इसे उतना पतला बेल लें। ये देखिए ये हमारा इस तरह बिल गया है। और अब इसको थोड़ा सा और बेलते हैं तो इसको पलट देते हैं हाथ से इस तरह से। ये देखिए ताकि और ज़्यादा अच्छी तरह से बिल जाए ये, क्योंकि मैदा जल्दी जल्दी नहीं बिलता। ये देखिए, बस इसको और बढ़ा लेते हैं। ये काफ़ी बड़ा हो गया है। अब आप चाकू से या पिज़्ज़ा कटर से इस तरह काट लें इसे, जैसे पतली पतली इसकी स्टेप्स बना लेते हैं इस तरह। ये देखिए, मैं आपको दिखा देती हूँ इस तरह। बस आप चाकू से भी चाहें तो इससे पतली पतली इस तरह से काट सकते हैं इस तरह से। ये देखिए, हमने ये सारा परांठे का जो पेड़ा बनाया था, रोटी बनाई थी, उसको बेल लिया और इस तरह काट लिया। अब इसके ऊपर हम लगा देंगे देसी घी। इसे देसी घी से ही बनाएंगे और इस तरह इसे अब हम हाथ से या आप किसी चाकू से इस तरह इसे फोल्ड कर लें। वैसे तो हाथ से कर लें, अगर हाथ से नहीं हो रहा तो आप इस तरह देखिए, इस तरह आप चाकू से इसे गोल गोल कर सकते हैं। वैसे तो हाथ से आराम से हो जाता है ये, अगर कई बार नहीं होता क्योंकि घी कम लगा होता है तो इस तरह आप चाकू से इसे सारा समेट सकते हैं। ये देखिए, मैं हाथ से इस तरह से इसे सारा समेट लूँगी। ये देखिए, थोड़ा नीचे रह गया तो इसे भी दोबारा से कर लेते हैं इस तरह। अब देखिए, ये इस तरह से ये दिखाई दे रहा है। थोड़े छोटे हो जाते हैं तो वो हटने लगता है। ये देखिए, और अब हम इसे थोड़ा सा बढ़ाएंगे इस तरह खींच के ना, इस तरह थोड़ा थोड़ा खींचते रहें, इस तरह खींच के ये थोड़ा बड़ा कर लें इस तरह से। अगर टूट भी जाता है तो कोई बात नहीं, हमने इसको पेड़ा ही बनाना है। ये देखिए, इस तरह सारे जो इसके स्टेप्स हैं ये इस तरह आ जाएंगे। और अब इसको फिंगर पे इस तरह हमने लपेट देना है। आप तीन उंगलियों में भी लपेट सकते हैं और चार उंगलियों पे भी इस तरह से इसे लपेट लें पूरा। और ये जो छोटा सा टुकड़ा बच जाता है इसको हम इस तरह सेंटर में डाल देंगे इस तरह से। ये देखिए, बस ये हमारा पेड़ा तैयार है। इसी तरह हमने ये सारे पेड़े बना लेने हैं। जितने भी आपने बन बनाने हैं आप इतने पेड़े पहले बना लें और इसके ऊपर थोड़ा सा फिर से देसी घी अप्लाई कर देंगे हम इस तरह से। ये देखिए, और इसे फिर से ढक के रख देते हैं पंद्रह या बीस मिनट के लिए रेस्ट पे। इस तरह पंद्रह बीस मिनट में अच्छी तरह से लच्छे जो हैं वो सेट हो जाएंगे हमारे। अब ये देखिए, पंद्रह बीस मिनट हो गए हैं, इन्हें निकाल लेते हैं। अब हमने क्या करना है, हाथ से इन्हें थोड़ा बढ़ा देना है। ये देखिए लच्छे दिखाई दे रहे हैं ना, इस तरह हाथ से बेलना है। आप चाहे तो बेलन से कर सकते हैं, पर ये हाथ से इजी से हो जाता है, बस इसी तरह से। ये देखिए, इसी तरह हमने सारे पेड़े इस तरह हाथ से बढ़ा देने हैं। ये देखिए, इसके दिखाई दे रहे हैं लच्छे, ये देखिए इस तरह से बस। और इतना ही हमने मोटा रखना है इन्हें, ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना और ज़्यादा हमने इन्हें पतला भी नहीं करना, इस तरह से। ये देखिए, अब हम एक पैन लेंगे या तवा लेंगे, उसको इस तरह घी लगा देंगे और इनको इसके ऊपर रख देंगे। घी आप थोड़ा ज़्यादा भी लगा सकते हैं, इसमें मैंने थोड़ा कम लगाया है। इस तरह से हमने तीनों बन रख दिए हैं और अब हम इसे ढक के रख देंगे। इसे हमने छः सात मिनट तक कुक करना है इसी तरह, और गैस का फ्लेम जो है वो हमने मीडियम टू लो रखना है। ये देखिए, अब चेक कर लेते हैं, पाँच सात मिनट हो गए हैं इसे। इस तरह एक चम्मच की सहायता से इसे हम पलट देते हैं, क्योंकि दूसरी साइड से अब सेकेंगे हम इन्हें। देख लेते हैं, ये देखिए कितना अच्छी तरह से ये बेक हुआ है और कलर भी काफ़ी अच्छा आ गया है। इसी तरह हम सारे अपने बन ये पलट लेते हैं इस तरह चम्मच की सहायता से। ये देखिए काफ़ी अच्छा कलर आ गया है इनमें। और अब हमने इसमें थोड़ा सा घी और डाल देना है। घी आप ज़्यादा डाल सकते हैं, इसमें बच्चों के लिए बना रहे हैं तो। ये देखिए, बस सभी तीनों में डाल देंगे घी अच्छी तरह से और इसे फिर से ढक के रख देंगे पाँच या छः मिनट के लिए। पाँच छः मिनट बाद ये अच्छी तरह से बेक हो जाएंगे हमारे। पाँच छः मिनट हो गए हैं। अब देखो इसे फिर से देख लेते हैं कि दोनों साइड से सिक गए हैं या नहीं। ये देखिए, इसे पलटेंगे इसी तरह से चम्मच की सहायता से। ये देखिए अच्छी तरह से ये बेक हो गया है। अगर ये आपको थोड़ा कम भी दिखाई दे रहा है, जैसे ये वाइट पार्ट दिखाई दे रहा है, तो आप इसे दोबारा से इस तरह पलट सकते हैं। इसको दोबारा से आप बेक कर सकते हैं। इसी तरह बस अब हमने ये सारे बेक कर लेने हैं। ये अच्छी तरह से बेक हो गए। अब हम इन्हें उतार लेते हैं। ये देखिए वो जो थोड़ा वाइट वाला है उसे दोबारा पलट के सेक लेंगे हम। ये देखिए बस ये गर्म है, इसे थोड़ा सा हम हाथ से प्रेस करेंगे। गर्म है तो आप इस तरह किसी कोने से या किचन क्लोथ से या किसी भी पेपर से इस तरह से इसे थोड़ा प्रेस कर दें, इसके लच्छे निकल आएंगे आराम से। ये देखिए बस ये हमारा बन तैयार है। आप इसे किसी डिप के साथ आराम से खा सकते हैं या पनीर की सब्जी के साथ भी खा सकते हैं। ये देखिए लच्छे कितने अच्छे हैं इसके। इसी तरह ये देखिए ये बच्चों को बेहद पसंद आते हैं और खाने में बेहद टेस्टी होते हैं। मैंने ये दोनों डिप बनाई है, आप किसी भी चीज़ के साथ इसे इंजॉय कर सकते हैं। मैं दोबारा मिलती हूँ, बाय।